जय हिंद दोस्तों, welcome back again my channel ANIL ARMY RIDER blogs. दोस्तों आपका तहे दिल से स्वागत है मेरे चैनल के ऊपर और आशा करता हूं कि आप लोग अपने घर पर स्वस्थ होंगे और सुरक्षित होंगे। दोस्तों दोस्तों मैं एक्स आर्मी एम एस सी बी हवलदार अनिल कुमार आपका अपने चैनल पर हार्दिक स्वागत करता हूं दोस्तों। तो दोस्तों आज आप लोगों को मैं बताने वाला हूं कि आपने ऑनलाइन passport के लिए कैसे अप्लाई करना है, कैसे वेबसाइट के ऊपर जाना है, वो सारी चीज़ें अभी मैंने इस video में कवर करने वाला हूं दोस्तों। तो video को लास्ट तक जरूर देखना, बीच में स्किप नहीं करना, नहीं तो आप सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आपको नहीं मिल पाएगी। तो दोस्तों चलिए चलते हैं video के ऊपर। दोस्तों जैसे कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, government online passport application form. In order to start your application you first need to register on government online passport website. सबसे पहले क्या करना पड़ेगा आपको, जो है passport वेबसाइट है उसके ऊपर जाना है आपने। और क्या करना है आपने, जैसे ही आप वेबसाइट के ऊपर जाते हो तो आपको क्या करना है, वहाँ पर जो sample of government online passport application form है वो दो, दो पार्ट्स में क्या है डिवाइडेड है। तो उसको फर्स्ट स्टेप में कैसे प्रोसेस पूरा करना है और सेकंड में कैसे करना है, step by step मैं आपको बताऊंगा। तो फर्स्ट स्टेप है two step process to get registered on government online passport website to apply for passport services. यानी कि सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने आप को खुद को रजिस्टर्ड करना है पहले जाके, यानी कि अपनी वहाँ पर इंफॉर्मेशन वगैरह भरनी है, उस पर रजिस्टर्ड करना है। देन सेकंड स्टेप में क्या होगा, step by step process to fill government online passport application. Then second step में आपको क्या करना है, अपनी जो एप्लीकेशन है उसको आपने फिल करना है। तो देखिए जैसे हम चलते हैं पार्ट वन में, तो एंटर द डिटेल्स ऐसा ही आपका पेज वहाँ पर आएगा। जैसे ही आप ओपन करोगे वेबसाइट को ऐसा ही पेज आपके ऊपर आपके पास आएगा। तो उस पेज में सबसे पहले आपने क्या करना है वो भी मैं आपको यहाँ पर बता रहा हूँ, आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर, आई होप तो सही से आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर सारी चीज़ें कि आपको क्या करना है। तो अभी आपने क्या करना है, सबसे फर्स्टली यहाँ पर जो फर्स्ट में एम्बेसी जो कंसल्ट दिया रखा है ये है, ठीक है। Select your correct jurisdiction, enter your given name. आपने आपका जो नेम है ये सेकंड वाले में इसमें सही भरना है, आपने सरनेम इसमें भर देना है। फिर आपने यहाँ पर डेट ऑफ बर्थ आपने भरनी है, यहाँ से सेलेक्ट करना है डेट ऑफ बर्थ इस जगह से सेलेक्ट करके आप मैनुअली आप भर सकते हो। मेल आईडी आपने यहाँ पर एंटर करनी है। देन उसके बाद क्या करना है आपने जो है यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, do you want your login ID, login ID same as email ID, यानी कि आपकी लॉगिन आईडी सेम मेल, अगर अपनी लॉगिन आईडी को आप मेल की तरह सेम एज रखना चाहते हो तो आप येस कर सकते हो, नहीं तो नो कर सकते हो दोस्तों, ठीक है। देन उसके बाद आपने यहाँ पर अगर अलग से लॉगिन आईडी है तो यहाँ पर चेक कर सकते हैं डाल के, आप लॉगिन आईडी को डालना है, आपने चेक करना है अवेलेबल है कि नहीं है। उसके बाद आप यहाँ पर passport, पासवर्ड अपना एंटर कर देना है आपने। देन यहाँ नेक्स्ट वाले में आपने अपना फिर से दूसरा पासवर्ड यही सेम पासवर्ड एंटर करना है, यानी कि जो ऊपर वाले में वही नीचे वाले में। उसका हिंट क्वेश्चन दे देना आपने, ताकि आपको या कहीं भूल जाते हैं पासवर्ड तो आप हिंट दे के आप वहाँ पर इसको रिकवरी कर सकते हो पासवर्ड को। देन इसमें आंसर दे देना उसका, ठीक है दोस्तों, हो गया, डन है यहाँ तक।
ओके, नेक्स्ट यहाँ पर नीचे उसके बाद क्या है, हमें क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है। इस कैप्चा कोड को करेक्टर्स को हमने नीचे क्या है इसमें भर देना और उसके बाद क्या करना है, हमने रजिस्टर्ड कर देना। हमने रजिस्टर्ड करोगे जैसे आपके मेल के ऊपर एक मैसेज आएगा, वहाँ से अपने अकाउंट को क्या है एक्टिवेट करना है। अपने स्टेप टू क्या हो जाएगा हमारे पास, यहाँ पर स्टेप टू आप देख पा रहे होंगे। Once you click on registered you receive an account activation mail मिलेगी आपको, उसको अकाउंट एक्टिवेशन आपने वहाँ से करना है। मेल के ऊपर आपको एक लिंक आएगा, वहाँ पर जाने के बाद आपकी जो यूज़र मेल आईडी आपने यहाँ पर एंटर की थी उस यूज़र मेल आईडी को यहाँ पर डालना है। उसके बाद आपने एक्टिवेट का बटन यहाँ पर दबा देना है, यानी कि आपको यहाँ पर क्या करना है, ये एक्टिवेट यहाँ पर कर देना है। इसको इस बटन के ऊपर क्लिक करना है और एक्टिवेट कर देना है आपने, ठीक है, ओके। देन आपने फिर क्या करना है आगे, उसके बाद आपके पास ऐसे एप्लीकेंट होम में आप आ जाओगे दोस्तों। जैसे आप एप्लीकेंट होम में आओगे तो आपको क्या करना है, apply to apply to passport क्या passport, apply to ordinary passport, ठीक है। यहाँ पर क्या करना है, आपने क्लिक करना है, ठीक है, ओके। देन उसके बाद फिर आप आगे आ जाएंगे, अब पार्ट टू में हम आ जाएंगे तो यहाँ आ जाएगा हमारे पास ऐसा पेज आएगा पार्ट टू के अंदर, जिसमें आपको ऐसा पेज निकल के आएगा यहाँ पर। तो यहाँ पर please provide document of proof of change and selected जो है पर्टिकुलर पर्सनल जैसे आपने चेंज करना है, तो ये यहाँ पर ऐसी एप्लीकेशन आपके पास ओपन होकर आएगी passport बनवाने के लिए दोस्तों। तो यहाँ पर अप्लाइंग फॉर आप किसके लिए बना रहे हो, अप्लाइंग फॉर fresh passport बनवा रहे हो या रीइश्यू करवा रहे हो, वो आप देख लेना, आप वहाँ पर टिक करना है। फ्रेश बनवाना तो फ्रेश वाले के ऊपर टिक करना है, रीइश्यू कर रहे हो तो रीइश्यू वाले passport पे, ठीक है। टाइप ऑफ एप्लीकेशन आपको तत्काल चाहिए या नॉर्मल चाहिए, तो वो आपके ऊपर डिपेंड है, आप तत्काल बनवाना चाहते हो या नॉर्मल बनवाना चाहते हो। उसके बाद आपके पास क्या है, टाइप ऑफ passport बुकलेट 36 पेज की बनवाओगे या 60 पेज की बनवानी है। मेरे हिसाब से 36 का जो है काफ़ी होता है, तो 36 का आप बनवा सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपने क्या है यहाँ पर नेक्स्ट है, नेक्स्ट के ऊपर क्या क्लिक कर देना आपने, ठीक है दोस्तों। जैसे नेक्स्ट के ऊपर क्लिक करोगे तो आपके पास नेक्स्ट पेज ऐसे आ जाएगा, ऐसा पेज आ जाएगा आपके पास यहाँ पर, ठीक है। तो इसके ऊपर आपने ऐसे जैसे आपने टाइपिंग कर दिया है, री इशू वाला तो री इशू, री, री, री इशू वाला री इशू पे, ठीक है। अगर री, री इशू कर रहे हैं हम तो री इशू वाले पे कर देंगे टिक, और ये फ्रेश बना रहे तो फ्रेश वाले पे टिक कर देंगे, कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे री इशू करवा रहे हैं, जैसे री इशू पे टिक किया हमने, तो हमने क्या यहाँ पर अब इसका रीज़न हमको यहाँ पर बताना पड़ेगा किस वजह से कर रहे हैं, वैलिडिटी एक्सपायर हो गई है या इसको रिन्यू कराना है उसको ले तो उस पर टिक कर सकते हैं, या पेज ख़त्म हो गया तो उसके लिए डैमेज हो गया passport तो उसके लिए लॉस्ट हो गया तो उसके लिए वैलिडिटी एक्सपायर हो गई है तो उसके लिए दोस्तों, ठीक है। या फिर हमारा नाम चेंज कराना है, एड्रेस चेंज है, सिग्नेचर अपीयरेंस कुछ भी चेंज कराना है, डेट ऑफ बर्थ वगैरह, तो वहाँ पर टिक करना है आपने। उसके बाद टाइप ऑफ एप्लीकेशन हमने नॉर्मल दिया है यहाँ पर, ठीक है। और उसके बाद हमने जो यहाँ पर टाइप ऑफ बुकलेट का दिया हुआ साठ पेजेस का दिया हुआ है, ठीक है। तो उसके बाद हमें क्या कर देना है, नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पर क्या है, नेक्स्ट पे टिक करना है और फिर हम नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे यहाँ पर।
तो नेक्स्ट पेज पे जैसे आ जाएँगे तो ऐसा आ जाएगा आपका खुला हुआ जो है पोर्टल ऐसे खुलेगा। देन उसके बाद आपको क्या करना है यहाँ पर? यहाँ पर आपको अपना नेम भरना है, फ़र्स्ट नेम जो है, उसके बाद यहाँ सर नेम यहाँ भरना है, ठीक है? उसके बाद आपका जेंडर क्या है, वो मेल या फीमेल जो भी है how you ever you name license उसके बाद आपने क्या करना है have you ever change your name आपका नाम कभी चेंज किया है पहले यस है तो यस नो है तो नो ठीक है? ठीक है, वो आपकी मर्ज़ी है। Is your place of birth of India क्या आपका प्लेस ऑफ़ बर्थ कौन सा India है, बाहर का है तो यस या नो ठीक है? उसके बाद डेट ऑफ़ बर्थ आपने यहाँ भर देनी है, प्लेस ऑफ़ बर्थ आपका यहाँ भर जाएगा, मैरिटल स्टेटस मैरिड हो क्या हो वो यहाँ भर जाओगे, सिटीजनशिप ऑफ़ India क्या है आपकी वो आपने यहाँ भर देना है, ठीक है, यहाँ पर टिक लगा देना उसके ऊपर। उसके बाद पैन कार्ड यहाँ भर देना है, वोटर आईडी आपने यहाँ भरनी है। उसके बाद एम्प्लॉयमेंट टाइप क्या है आपका, एक्स सर्विस मैन हो, रिटायर्ड हो या आर्मी पर्सन हो, वो यहाँ पर भरना है। या सिविल में जो भी डॉक्टर हो, इंजीनियर हो, जो भी इसमें आएगा यहाँ पर टिक करोगे तो वहाँ पर ऑप्शन दिखाएगा आपको। उसके बाद यहाँ इसके अंदर क्वालिफिकेशन आपने भर देनी है, आप चाहे बीए है, ग्रेजुएट है, जो भी है आप उसमें भर देना है। देन उसके बाद आपके पास यहाँ अब यहाँ पर क्या लिखा हुआ है, if either or your parent in case of minor के केस में अगर माइनर हो तो येस और नो पे क्लिक करना है। उसके बाद is applicant eligible for non ECR category के लिए अगर आप एप्लीकेबल हो तो येस और नो को पे क्लिक करना है, येस है तो येस, नो पे नो। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पर कोई मार्क है आपके शरीर के ऊपर तो यहाँ पर आपने उसको यहाँ पर एंट्री करना है। देन यहाँ पर आपने आधार कार्ड का यहाँ पर नंबर एंट्री करना है। उसके बाद आपने एग्री के ऊपर येस कर देना है और यहाँ पर क्या है नेक्स्ट के ऊपर टिक कर देना है, ठीक है। जैसे नेक्स्ट के ऊपर टिक करोगे तो आपके ऊपर ऐसे आपके पास ऐसा पेज खुल के आएगा जिसमें आपको क्या फैमिली डिटेल्स क्या है यहाँ पर भरनी है। यहाँ पर आपको जैसे जैसे बता रहे हैं वैसे वैसे आपने यहाँ पर भरना है। यहाँ पर आप फादर नेम हो गया, यहाँ फादर नेम का सर नेम हो गया, first name, last name, mother का नेम फर्स्ट और यहाँ पर सर नेम उनका, और उसके बाद लीगल गार्जियन है तो लीगल गार्जियन का ही भर देना है आपने, ठीक है। और उसके बाद अगर स्पाउस है तो स्पाउस जैसे वाइफ है तो वाइफ का नाम भरना है, मदर है तो मदर का नाम भरना है, ठीक है। उसके बाद आपने नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है, ओके। देन हम नेक्स्ट पेज पे आ जाएंगे फिर, ठीक है। तो if passport printable address in India, okay, जो passport पे आप एड्रेस होना चाहिए वो India का होना चाहिए, तो वो आपने यहाँ पर एंट्री करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका जो परमानेंट एड्रेस है वो विलेज यहाँ पर, स्टेट यहाँ पर, डिस्ट्रिक्ट यहाँ पर, पिन कोड यहाँ पर, और उसके पिन कोड यहाँ पर सामने इसमें, ठीक है। और उसके बाद टेलीफोन नंबर यहाँ, उसका मोबाइल नंबर यहाँ भरना है, उसका मेल आईडी यहाँ भरनी है और पुलिस स्टेशन जो आपका है वो भरना है यहाँ पर, ठीक है, ओके। देन अगर अदर एड्रेस है आपके पास तो वो आपको यहाँ भरना है, आउट ऑफ India का है तो वो भी आप भर सकते हो। उसके बाद आपने क्या करना है यहाँ पर जो है नेक्स्ट के ऊपर आपने टिक कर देना है, ओके। नेक्स्ट के ऊपर जैसे क्लिक करोगे आप तो आपके पास नेक्स्ट पेज ओपन होकर आ जाएगा कुछ इस तरह से, ठीक है।
तो इसमें क्या करना है, आपने क्या रह गया अभी इसमें आपको भरना है वो बता देता हूँ मैं आपको। यहाँ पर क्या भरना है अभी आपने, यहाँ पर क्या भरना है आपने, देखिए country यहाँ भरनी है आपने, और यहाँ पर is your passport printable address out of India है कि India का है, तो आपने वो यहाँ पर क्या टिक लगाना है, यस तो यस, नो तो नो, ठीक है। उसके बाद आपने क्या करना है, यहाँ पर एड्रेस भर देना है अपना प्रॉपरली फिर से, फिर यहाँ telephone number, mobile number, mail ID, ठीक है, अदर एड्रेस है तो वो इसमें भर देना आपने, ठीक है। और उसके बाद आपने नेक्स्ट पे टिक कर देना है, ओके। जैसे नेक्स्ट पे टिक करते हैं तो हमारे पास क्या आ जाता है, नेक्स्ट पेज ऐसे आ जाएगा। तो यहाँ क्या भरना है आपने, इमरजेंसी कॉन्टैक्ट भर देना, भर देना है आपने इमरजेंसी कॉन्टैक्ट नंबर, यहाँ पर आपने नेम भर देना है, यहाँ मोबाइल नंबर, यहाँ ईमेल आईडी, यहाँ फ़ोन, और यहाँ पर नेक्स्ट पे आपने टिक कर देना है, ठीक है, ओके। फिर आ जाते हैं हम नेक्स्ट, हमारे पास पेज ओपन होके आएगा इस तरह से, जिसमें अदर डिटेल आपसे पूछी जाएंगी तो आपने प्रॉपरली यहाँ पर भरनी है, ठीक है। यहाँ पर जैसे आपसे पूछा जा रहा है आपका कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड नहीं है तो यस या नो है, है तो है, नहीं तो नहीं। उसके बाद आपसे अब पूछा जा रहा है यहाँ पर कि आप कहीं किसी कोर्ट के द्वारा कन्विक्टेड तो नहीं हुए, तो यस तो यस, नहीं तो नहीं। उसके बाद आपसे पूछा जा रहा है कि आप, आपका जो passport है कभी रिफ्यूज्ड है, डेनिड तो नहीं हुआ है, तो वो भी यहाँ पर यस है तो है, नहीं तो नहीं, ठीक है। उसके बाद पूछ रहे हैं आपका जो है कभी इम्पाउंड तो नहीं हुआ है कभी, ठीक है, तो वो भी यहाँ पर यस है तो यस, नो तो नो। कभी आप आ, क्या लिखा हुआ है, provide the following details applicant has applied for been granted politically assume के अंदर आप किसी पॉलिटिशियन उसके अंदर फंसे हो तो वो भी आप देख लेना, उसके अंदर तो नहीं है, ठीक है। अगर provide the following detail if applicable has return to India in emergency certificate, अगर इमरजेंसी में आपको अभी India में आए तो वो भी है यहाँ पर, ठीक है, वो भी आपने भरना, यस है तो यस, नो है तो नो, ठीक है। बाकी आपने यहाँ पर क्या है सब कर देना है, नो नो ही मैक्सिमम करना है, ठीक है। इसमें provide the following details if applicant has return to India on emergency certificate India आया हुआ है तो यस कर देना, नहीं तो नहीं कर देना है, ठीक है, ओके। ओके, नेक्स्ट पेज पर हमारे पास जैसे आप इसको फिर नेक्स्ट पे क्लिक करोगे तो हमारे पास क्या पेज आ जाएगा, ये आ जाएगा। प्रीवियस passport है कोई तो उसकी डिटेल्स यहाँ पर आपने भर देनी है, अगर है आपके पास अवेलेबल है तो उसमें यहाँ पर उसका जो डेट ऑफ बर्थ एक्सपायरी है, हमने रिन्यूअल का भर रहे हैं इसलिए हमारे पास रिन्यूअल का आ रहा है, ठीक है दोस्तों। फ्रेश अप्लाई करेंगे तो फ्रेश का हमारे पास अलग ऑप्शन आएगा, ठीक है, ओके। Then चलते हैं हम आगे, नेक्स्ट कर देंगे यहाँ पर। नेक्स्ट करते हैं हमारे हमारे पास कौन सा पेज आ जाएगा, कुछ इस तरह का पेज आएगा जब हमारा भरा हुआ, इसमें सब हमारा फोटो सिग्नेचर वगैरह सब यहाँ पर लग के हुआ आएगा। ऐसे हमारा passport आता है, ये फ्रंट पेज होता है, सेकंड पेज होता है, तो ऐसा हमारे पास दिखाएगा उसके ऊपर जो हमारा यहाँ पर इसके बाद वेरीफाई करनी है हमें। यहाँ पर इस पेज को हमने नेक्स्ट नहीं करना जब तक हम यहाँ पर पूरा चेक नहीं करते कि हमारा हर एक नाम सही है, हर एक हमारा एड्रेस सही है, तो पूरा हमने चेक करना है यहाँ पर। उसके then उसके बाद हमने यहाँ पर नेक्स्ट पर क्लिक करना है, ठीक है। उसके बाद हमारा लास्ट ये हो जाता है, जो एप्लीकेशन हमने डाली है समरी है उसकी पूरी दिखा देगा आपको, उसे नॉर्मल है कि तत्काल है, पूरा इसके अंदर आपका आ जाएगा जितना भी टोटली है आपका फादर्स नेम, मदर नेम, पूरा आपने चेक करना है टोटली, हर एक पॉइंट को चेक करना बारीकी से, आपने कहीं गलत तो नहीं भर दिया कुछ, ठीक है।
जैसे डिटेल्स हैं पूरी नो रहेंगी, नो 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 रहेगा सब में, तो आप वो मैंने आपको बताया था। तो उसके बाद ऐसे आप सब कुछ भर के रहेगा, ठीक है। उसके बाद लास्ट में क्या करना है आपने, आप और इसको चेक करके फिर आपने देन क्या करना है, सबमिट वाले ऑप्शन पे क्या करना है, आपने क्लिक करना है, ठीक है। जैसे आप सबमिट पर क्लिक करोगे आपका जो ऑनलाइन एप्लीकेशन है वो कंप्लीट हो जाएगा। आपने प्रिंट ले लेना है दोस्तों, जो आपका जो प्रिंट आएगा एप्लीकेशन का, ये वाला प्रिंट आपने लेना है, ये वाला प्रिंट लेना है और आपके पास एक प्रिंट ये एक प्रिंट और आएगा वो लेना है आपने। देन वो भी मैं आपको document मैंने अपने एक video में बताया हुआ क्या क्या document आपके पास आएंगे। अगर अगर आपने video नहीं देखी है तो मैं एक बार आप बोलेंगे तो मैं फिर से एक video फिर बना दूंगा उन documents पे क्या क्या document लगते हैं। तो ये वाला फॉर्म आपने प्रिंट निकाल के और क्या है अपने जो documents हैं, tenth certificate, Aadhaar card, PAN card पूरा लेके जाना है आपने कहाँ पर, यहाँ से आपको क्या शेड्यूल मिल जाएगा, इतनी तारीख को आपका क्या है appointment है। appointment होने के बाद है, appointment जिस दिन का होता है उस दिन अपने वहाँ पर जो है passport केंद्र में चले जाना है अपने documents लेके और वहाँ पर क्या आपने apply कर देना है दोस्तों। तो दोस्तों जानकारी अच्छी लगी हो तो और लोगों के साथ भी शेयर करें और भी जा ऐसी जानकारी मैं आप लोगों के लेके आता रहूँगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट video में, तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।